Hello my dear students, target with Alok online institute के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर मैं gD. पांडे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत और अभिनंदन करता हूँ। प्यारे साथियों, जब हमें किसी लक्ष्य की प्राप्ति करनी होती है तो उस लक्ष्य की प्राप्ति करने से पहले उसकी पूरी प्लानिंग, पूरी स्ट्रेटजी हमें बना लेनी चाहिए। कहते हैं कि अगर आपने प्लानिंग अच्छी बना ली है, अगर आपने स्ट्रेटजी अच्छी बना ली है, आपकी रणनीति अच्छी है, तो लक्ष्य को प्राप्त करना 50% आसान हो जाता है। लक्ष्य के करीब आने पर, डेडलाइंस आ जाने पर आपको प्रिपरेशन नहीं बनानी चाहिए। प्रिपरेशन तो पहले ही आपको कर लेनी चाहिए कि किस काम को हमें कब करना है, कैसे करना है। और जब हम किसी काम को करने के प्रति समर्पित होते हैं तो उसमें सबसे पहला रोल आता है टाइमलाइन का, पीरियड का, समय का। अगर आपको यह पता चल जाए कि किसी काम को करने के लिए कितने समय की आवश्यकता है तो वो काम बहुत ही बेहतर तरीके से आप कर सकते हैं। मेरे एक गुरु थे विवेक सर, वो मुझे फिजिक्स पढ़ाते थे। वो एक बात कहते थे कि जो काम एक घंटे का है उसे एक घंटे में ही किया जा सकता है, जो काम आधे घंटे का है उसे आधे घंटे में ही किया जा सकता है। अगर एक घंटे के काम को आप आधे घंटे में करने का प्रयास कर रहे हैं तो आप आधे घंटे में आधा काम नहीं करेंगे, बल्कि अपने काम को, बल्कि अपने आधे घंटे को बर्बाद करेंगे। और उनकी बात मुझे बड़ी वाजिब लगी, बड़ी सही लगी। कोई काम करने में अगर हमें एक साल का समय लगता है और हम चाहें कि हम उसे तीन महीने में कर लें, तो बेसिकली हम तीन महीने में वो काम एक चौथाई भी नहीं करेंगे उसका, बल्कि वो तीन महीने हम बर्बाद कर रहे हैं। फिर तीन महीने बाद हम अपनी पूर्व स्थिति में होंगे और फिर एक साल लगेगा, तो वो एक साल और एक तीन महीने, कुल बारह महीने का काम पंद्रह महीने में खर्च होगा। प्लानिंग के लिए, स्ट्रेटेजी के लिए, किसी काम को भली प्रकार से करने के लिए सबसे महत्वपूर्ण चीज है समय को डिसाइड करना कि कितना समय आपके पास है, उस रणनीति के साथ प्लान करना और उसको लेके आगे बढ़ना। और जितना समय है उतना समय नीडेड है उस काम के लिए कि नहीं, उससे ज्यादा चाहिए कि उससे कम चाहिए। अगर उससे कम चाहिए तो कुछ अपना बैकअप बना के रखिए कि कोई दिक्कत हो गई, कोई समस्या हो गई, पंद्रह दिन आप नहीं पढ़ पाए तो आपके पास बैकअप तो होना चाहिए। एक महीने आप नहीं पढ़ पाए तो कुछ बैकअप तो होना चाहिए। और अगर आपके पास कम समय है, आपको लग रहा है ये काम दस महीने का है, आपके पास आठ महीने हैं, तो आप एक्स्ट्रा मेहनत कर सकते हो। लेकिन ये सब कुछ आप एक महीने पहले नहीं कर सकते हो, इसके लिए भी प्रॉपर समय होना चाहिए, प्रॉपर टाइम होना चाहिए आपके पास। जी हाँ छात्रों, आप, आप समझ गए होंगे कि मैं किसके लिए बात कर रहा हूं। स्टाफ सिलेक्शन कमीशन ने SSC JE 2023 जूनियर इंजीनियर एग्जामिनेशन का notification दे दिया है, कैलेंडर जारी कर दिया है, notification नहीं दिया, कैलेंडर जारी कर दिया है। और कैलेंडर में टेंटेटिव एग्जाम डेट भी उन्होंने मेंशन कर दिया, फॉर्म आने की तिथि मेंशन कर दिया, फॉर्म भरे जाने की तिथि मेंशन कर दिया। अब ये सब कुछ हो गया है तो क्या SSC JE की प्रिपरेशन हमें शुरू कर देनी चाहिए या फिर अभी हमें रिलैक्स होना चाहिए, आराम से प्रिपरेशन करेंगे? इन्हीं तमाम चर्चाओं के लिए आज मैं आपके बीच हाजिर हुआ हूं। आप जानते हैं कि मेरा नाम gD पांडे है और मैं TargetOn Engineers पर, target with alok का ही एक डिवीजन है TargetOn Engineers, उसका एक अलग से यूट्यूब चैनल है। आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाएंगे तो वो चैनल का लिंक आपको मिल जाएगा। TargetOn Engineers पर मैं टेक्निकल विद्यार्थियों के लिए, टेक्निकल बच्चों के लिए, टेक्निकल स्टूडेंट्स के लिए जिन्होंने डिप्लोमा, बीटेक इत्यादि किया है या फिर आईटीआई किया है, उन सब के लिए जेईएन और एईएन के कोर्सेज के लिए क्लास पढ़ाता हूं। मेरे साथ एक पूरी टीम है जो मैकेनिकल और सिविल इंजीनियरिंग के स्टूडेंट्स के लिए पढ़ाती है, जो आज इंडिया के टॉप बेस्ट फैकल्टी टीम में से एक है। अभी हम मैकेनिकल और सिविल के बच्चों के लिए पढ़ा रहे हैं, यथाशीघ्र हम इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक्स इत्यादि के लिए भी शुरू करने वाले हैं। TargetOn Engineers का जो यूट्यूब चैनल है वहां बहुत कुछ आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा, एक रुपया भी आपको पे नहीं करना है, तो वहां जाकर के आप पढ़ सकते हैं। मैं खुद वहां पे thermodynamics, RAC, power plant, HMT, IC engine, fluid mechanics, hydraulic machine जैसे विषय वहां पढ़ा रहा हूं। अब मुद्दा यह है कि 2023-24 का SSC JE का notification आ गया है, कैलेंडर आ गया है बेसिकली, और कैलेंडर में डेट्स आ गई हैं, तो छात्रों के मन में प्रश्न ही आ रहा है कि सर हमें इस एग्जाम के लिए प्रिपरेशन कब से शुरू करना है, स्टार्ट कर देना सर अभी से, या अभी हमारे पास कम टाइम है, ज्यादा टाइम है, इत्यादि इत्यादि इत्यादि। तो सबसे पहले हम जरा देख लेते हैं कि कैलेंडर में लिखा क्या है। अगर आप स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के कैलेंडर को ध्यान से देखेंगे तो देखिए ये है calendar, staff selection commission, staff selection commission tentative calendar of examination for the year of 2023-24, यानी ये जो कुछ कैलेंडर आया है ये किसके लिए आया है, फॉर द ईयर ऑफ 2023-24। किसके लिए है, 2023-24, 2023-24 के लिए है। अब इसमें बहुत सारी वैकेंसीज हैं, SSC gD है, कंबाइंड सेकेंडरी हायर, अ, सेकेंडरी है, मल्टी टास्किंग है, एमटीएस का एग्जाम है, एसएससी जितने सारे एग्जाम कराती है सबका डिटेल है। आप एसएससी के वेबसाइट पे जाएंगे तो ये कैलेंडर आपको बड़े आराम से मिल जाएगा। लेकिन इसमें जो मैं बात करना चाहता हूं जो टेक्निकल स्टूडेंट्स के लिए है वो आपको 9 नंबर पे मिल जाएगा, सीरियल नंबर 9 पे आपको मिल जाएगा।
सीरियल नंबर नौ पे आपको मिल जाएगा। जूनियर इंजीनियर civil, मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल के लिए जो Vacancy आती है, एसएससी हर साल ये Vacancy निकालती है, हर साल निकलता है, फिक्स है। और जिस तरह से एसएससी काम कर रहा है 2022 में जैसा कि उसने किया, एग्जाम को प्रीपोन करा लिया, पोस्टपोन तो छोड़िए, एग्जाम पहले हो गया, टाइम से उसके रिजल्ट आ रहे हैं, टाइम से मेंस एग्जामिनेशन की डेट आ गई है। तो ये पूरी उम्मीद है कि अगर एसएससी कोई डेट अभी दे रहा है तो निश्चित रूप से उस डेट पर एग्जाम हो जाएगा। प्रीपोन्ड हो रही हैं चीजें, पोस्टपोन होने का तो कोई चांस मुझे नहीं दिख रहा। तो एक बेहतर मौका है जहां तीन तीन साल, दो दो साल लटकते थे एग्जाम, अगर वो किसी भी कारण से, कुछ लोग कहते हैं चुनाव है इसलिए, जो भी कारण हो मुझे क्या फर्क पड़ता है, मेरे तो स्टूडेंट जॉब पा जाए मुझे खुशी है, किसी भी कारण से हो, एग्जाम टाइम से हो रहा है ये मेरी खुशी है। तो एग्जाम टाइम से हो रहा है तो उसको भुनाने की जिम्मेदारी आपकी है। अगर आप देखें तो SSC JE का जो एग्जाम होता है, जो जूनियर इंजीनियर का एग्जाम होता है, जिसमें डिप्लोमा और बीटेक के बच्चे एलिजिबल होते हैं, उसका पेपर वन, उसका जो पेपर वन है SSC JE के एग्जाम में दो पेपर होते हैं, एक पेपर वन होता है, एक पेपर टू होता है। पेपर टू मेंस होता है जो कि डिस्क्रिप्टिव होता है, कन्वेंशनल, पेपर वन ऑब्जेक्टिव होता है। तो जो पेपर वन है उसका फॉर्म आने की डेट 26 जुलाई दिखाया है इन्होंने, फॉर्म भरे जाने की डेट 26 अगस्त तक। And the biggest news is कि इसका एग्जाम ये कह रहे हैं कि अक्टूबर 2023 में हो जाएगा। अब अक्टूबर 2023 में अगर एग्जाम हो जाएगा और अभी जनवरी चल रहा है और चल नहीं रहा है, जनवरी अब 15 दिन बीत गया तो समझिए जनवरी अब खत्म होने वाला है। तो जनवरी को तो भूल ही जाइए, आपके पास है क्या, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर। अक्टूबर के फर्स्ट वीक में भी एग्जाम हो सकता है, तो अक्टूबर को क्यों काउंट करें, तो तीन तीन छह दो आठ टोटल आपके पास देखिए तो एट मंथ हैं, आठ महीने हैं। तो क्या आठ महीने सफिशिएंट है तैयारी के लिए? बिल्कुल सफिशिएंट हैं। क्या आठ महीने कम है तैयारी के लिए? बिल्कुल कम नहीं है। क्या आठ महीने ज्यादा है तैयारी के लिए? बिल्कुल ज्यादा नहीं है, सफिशिएंट है। इसमें अगर आप प्रिपरेशन शुरू कर देते हो तो आप बेटर परफॉर्म कर सकते हो। बहुत सारे बच्चों का प्रश्न था कि सर क्या हमें तैयारी कब से शुरू करें, what is the right time to start the preparation? Today is the right time to start the preparation my dear students. आज से तैयारी यथाशीघ्र प्रारंभ कर दीजिए और इस तैयारी को करने के लिए जिस भी गाइडेंस की आवश्यकता हो वो guidance target with Alok online institute या TargetOn Engineers की पूरी टीम, मैं gD. पांडे आपके लिए ट्वेंटी फोर बाई सेवन अवेलेबल है। अगर आप इस प्रिपरेशन को करने के लिए किसी पेड बैच को परचेस करना चाहते हो तो बहुत कम पैसे में, दस रुपए पंद्रह रुपए पर डे के हिसाब से अगर आप जोड़ो तो उतने के पैसे में, जिसमें चाय नाश्ता बच्चे कर लेते हैं, उतने के पैसे में हमारे यहाँ इसके लिए आधार बैच चल रहा है। आधार बैच, आधार बैच स्पेशली उन बच्चों के लिए है जो कंप्लीट स्क्रैच लेवल से जीरो टू टॉप लेवल तक पढ़ना चाहते हैं, डिटेलिंग पढ़ना चाहते हैं।
मैकेनिकल इंजीनियरिंग के स्टूडेंट के लिए इसमें फ्लूइड मैकेनिक्स, सोम और प्रोडक्शन की क्लासेस चल रही हैं कास्टिंग की, और जल्दी ही थर्मो की क्लासेस शुरू होने वाली हैं थर्मोडायनेमिक्स की। सिविल के बच्चों के लिए इसमें soil mechanics, strength of material, fluid mechanics, तीन सब्जेक्ट एक साथ चल रहे हैं। तो ये स-, ये बैच आप परचेस कर सकते हैं, चाहे तो बहुत कम पैसे में है, मिनिमम फीस में है, तो परेशान होने की आवश्यकता नहीं है, फीस का तो इशू नहीं आएगा। इसके अलावा अगर आप इसको परचेस करने की स्थिति में नहीं है, आपको यूट्यूब पे ही क्लासेस चाहिए तो यूट्यूब पे भी TargetOn Engineers की टीम बहुत कुछ फ्री ऑफ कॉस्ट आपको देती है, वहां से पढ़ करके भी आप वेरियस एग्जाम्स क्रैक कर सकते हैं। लेकिन जो हमारे थंबनेल का टाइटल था कि right time to prepare for SSC JE 2023-24, what is the right time? Today is the right time. आज सबसे बढ़िया दिन है प्रिपरेशन शुरू करने के लिए। स्ट्रेटजी बनाइए, प्लान बनाइए, बैच परचेस करना है परचेस कर लीजिए, नहीं करना है तो खुद से पढ़ाई शुरू कर दीजिए, लेकिन देर मत करिए क्योंकि बहुत समय है नहीं। क्योंकि 15 टेक्निकल सब्जेक्ट आपके होते हैं, 5 नॉन टेक के सब्जेक्ट देखा जाए तो आपके बहुत सारे सब्जेक्ट हैं, तो इतने विषय पढ़ने होते हैं ना कि आपके पास समय नहीं होता। अगर मैं सब्जेक्ट की बात करूं कि कितने सब्जेक्ट आपको पढ़ने होते हैं तो लगभग 15 सब्जेक्ट, लगभग 15 सब्जेक्ट आपके टेक्निकल के हैं। और नॉन टेक की अगर मैं बात करूं तो नॉन टेक में SSC JE में आपसे रीजनिंग पूछेगा और जीएस पूछेगा, लेकिन जीएस में कई सारे सब्जेक्ट हैं ना, हिस्ट्री पूछेगा, ज्योग्राफी पूछेगा, इकोनॉमिक्स पूछेगा, पॉलिटी पूछेगा, साइंस एंड टेक पूछेगा, इसके साथ करंट अफेयर्स भी पूछेगा। तो 1, 2, 3, 4, 6 तो आपके जीएस के ही हो गए। रीजनिंग में आपका वर्बल रीजनिंग भी आएगा और नॉन वर्बल भी आएगा, तो रीजनिंग भी आपका प्रॉपर हो गया। तो टेक नॉन टेक मिला के वेरियस सब्जेक्ट हैं, इसलिए आपको डिटेल पढ़ने के लिए, खूब क्वेश्चंस लगाने के लिए आपको टाइम चाहिए। वो टाइम 8 महीने आपके पास पर्याप्त है। इवन अगर आप एकेडमिक के स्टूडेंट हैं, बीटेक थर्ड ईयर में या फोर्थ ईयर में है, डिप्लोमा थर्ड ईयर में है, तो भी आप इस बैच को परचेज करके अपनी प्रिपरेशन शुरू कर सकते हैं। आपका कॉलेज भी पूरा होता रहेगा और आपकी प्रिपरेशन भी अच्छी खासी होती रहेगी। तो बच्चों आज के लिए इतना ही। पढ़ाई शुरू कर दीजिए, प्रारंभ कर दीजिए और TargetOn Engineers के यूट्यूब चैनल पर हमसे जुड़े रहिए। वहां बहुत कुछ मैं आपके लिए दिन प्रतिदिन लेकर के आता रहूंगा। Thank you so much, bye bye.